मुवी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं हमारी मेन गेरेक्टर को एक आदमी ने चाको लगाया है वो से कहता है मैं तुम्हारा हार्ड महसूस कर सकता हूँ मुझे लगता है कि तुम प्यार में हो ये कहकर उसे टच कर रहा था तब उसने रियलाइस किया कि जेसिका के पास एक गन है जेसिका जल्दी से उसे पटकती है और सब सिचुशन अपने कंट्रोल में ले ले थी है हमारी जेसिका एक पूलिस ओफिसर है उसने जल्दी से अपन डिरेक्टिव बन चुकी है एक बार में इसी के पार्टि अपने सब कलिक्स हो दे रही थी जेसिका के पुराने पार्टनर का नाम विलसन था विलसन उसे कहता है अब तुम्हारा प्रमोशन हो गया पर फिर भी तुम्हें कोई भी हेल्फ चाहिए तो हमेशा मैं तुम्हारे चेट थी उसे बात करते हैं पुछ दे तुम किस डिपार्मेंट से हो माई के सबर उसे खुछ भी नहीं बोलता माई की सिकरेटिव है तो जैसिका ज्यादा इंट्रेस्ट नहीं दिखाती है इसी पार्टि में जैसिका का एकस बॉइफेंड इसका नामें चीमी ये भी आया ह उसे लगता है कि कमिशनर जेसिका की गार्डियन थे, तो इसी वज़े से उसे प्रोमोशन मिला, कमिशनर भी इस पार्टी में आ चुके थे और ये बात उन्होंने सुन ली, वो जिमी के पास आये, उन्होंने कहा, तुम्हारे पीछे एक आदमे बेटा है, मुझे उसका डिस् देखर ड्रीम पी रहा है, जेसिका एक बहुत ही सिंसिर और क्रेडिवर्ड डिरेक्टिव है, हमारे कमिशनर का नाम है जॉन, जॉन जेसिका से कहते हैं, मेरे आफिस में चलो, आज जॉन जेसिका से बहुत ही गुस्सा है, कहते हैं, आज तुमने बहुत गल्ती की थी, स्रस वो आप डिरेक्ट्टू बन चुकी है तो आज वो बहुत प्राउट थे इसके बाद जेसी का बार में एक रैंडम आदमी के साथ मिलती है उसी के साथ इंटिमेट हो जाती है कराने के बाद उसने फादर की डेट की फाइस देखी यहां समय पता जलता है उसके फादर में सुस रहते हैं और कहती है कि मैं पर्फेक्ट्ली फाइन हूं उससे अगर कोई स्ट्रेस आता है तो निकालने के जिए उसने सेल प्रोटेक्शन का क्लास जॉइन किया है जब जेसी का फर्स टाइम अपने ऑफिस में आई तो सब लोग उसे कॉंगरेचुलेट करते हैं तो सब रह कर दी जैसी का ने अपना जौब शुरू भी नहीं किया तब तक उसका एनिमी बन गया जिस कल्प्रिट को जैसी का ने मूँपर मारा था उसने अपना लॉयर अब बुलाय हुआ हुआ है जो उसने किया बहुत कलत किया मुझे धोके से वहाँ लेकर गई थी मुझ पर हमला क किया इस कल्प्रिट का लॉयर एक बहुत बड़ा लॉयर है इसका नाम है रे, रे कहता है कि उसने जो किया इस के लुससे भुगत ना पड़ेगा, मीटिंग के बाद रे जैसिका और माइक से मिलता है, माइक कहता है तुम उसे रिप्रिजेंट डियू कर रहे हूँ, तुम मैं पता चला इन दोनों में relationship हुआ करती थी रेनी जेसिका को संडे पर अपने घर पर बुलाया इस case को discuss करने वाला है जेसिका ने उसे मारा था कि problem ना हो जाया तो जॉन से ओपनियन मांगने के लिए वो आई हुई थी जॉन कहते हैं तुम्हें कोई भी problem नहीं होगा तुमने कि उनके बारे में क्यों बात करनी है psychologist कहता है तुम्हारे एंगर issues शायद उस वज़े से है जैसे का गहती है मुझे कोई भी एंगर issues नहीं है यह बताते बताते बहुत ही गुसा हो गई थी आज रात घर आने के बाद भी वो फैसे अपने father की crime scene के photos देखती है यह देखती हो को drink करकर रो रही थी है वो अपने parents को बहुत मिस करती है थोड़ी दर में उसे माइक का call आया उन्हें सी शोर के पास एक dead body मिली है उन्होंने discuss करकर decide किया कि उन्हें सी शोर का पुरा round लगाना चाहिए dead body के हाथ पर एक cigarette का burn notice करते है इस body के चेहरे को जैसिका ने जब सही से देखा तो रियलाइस किया जैस stranger के साथ हो intimate हुई थी यह उसी की dead body है इसके बारे में उपने partner को बता देती है यह उसे कैसे जानते थी जब यह उसके कलीक को बता चला तो उसे judge करते है इस पर उग से गहता है यहाँ पर बहुत सारे places से जहाँ पर आप कुछ ना कुछ तो hide कर सकते हो माइक actually इसी shore के पास रहता है तो उसे सब कुछ पता था माइक ने dead body पर sand दीखी थी तो किनारे पर आया माइक को लगा कि शायद यहाँ पर murder हुआ होगा जैसिका को याद आया कि उस रात वो और वो stranger यह दोने यहाँ भी intimate हुए थे अगली दिन इस case पर office में discussion चल रहा था जैसिका को लगा कि एक serial killer का काम है इस पर सब लोग बहुत अस्ते हैं कोई भी उसे seriously नहीं लेता रात में माइक और जैसिका बार में आय हुए थे यहाँ पर जैसिका का ex-boyfriend जिमी उसे stock कर रहा था जैसिका की कहने पर माइक उसे दूर रहने की धमकी देता है बार में ड्रिंक करने के बावजुद जैसिका घर आकर फिर से ड्रिंक करती है वो pass out हो चुकी थी सुबह उसे माइक का call आया और उन्हें और एक dead body मिली है इस तरीके से last dead body थी उसी type का cigarette bun इस victim के हाथ पर इस victim के साथ भी इंटिमेट हुई है नेकसिन में हम देखते है फॉरें 6 की लेडी इस लाश को देख रही थी लाश की एर पर उसे एक अलग आदमी का blood मिला और शायद killer पकड़ा जा सकता है इस blood को analyze करकर इसका result आने में जाड़ा time लगेगा अगले दिन psychologist के पास जैसिका ब बात में सोई हुई हूँ यह बात उसने अपने पार्टनर को भी बता ही नहीं psychologist ने कहा तुम्हें बात बता देनी चाहिए शायद तुम डेंजर में हो सकती हो इसन के बाद जैसी गाजा पार्किंग लॉट में थी तो उसी उसकी काड़ी की किस नीची गिर गई उसकी पीछ कियता है तुम्हारी मदर से बहुत प्यार कर दे थे उसके जाने के बाद वो बहुत ही घम्मे थे इसलिए उन्होंने सुसाइड की थी तुम इन बातों पर जादा सोचो मत अपने जॉब पर कॉंसेंडरेट करो अगले दिन सब डिरेक्टिव मिलकर केस पर डिसकस कर रहे थ यहाँ पर जैसी का की गलीक जिसका नाम है डेल इससे बात करता है केता है हमें तो जैसी का पर शक करना चाहिए वो फर्स विक्टिम के साथ सोई हुई थी शाय है सेकंड के साथ भी सोई हुई है वो मजग कर रहा था पर जैसी का को बहुत जादा गुस्ता गया वो जोर से उसके कमर पर लाद मारती है माईक उसे शांत करकर एक जगा पर लेकर आता है जेसिका कहती है कि वो जो बोल रहा था यह सच है माईक इस वर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया कहता है मैं तुम्हारा पार्टनर हो वे मुझे सब कुछ चीज़े बतानी चाहिए यह बात उन्हेंने उनके बोस से कही और कमिशनर के पास आकर ही डिसकस करते है कमिशनर जॉन ने कहा कि हमें जेसिका को केस पर रखना कंटिनू करना चाहिए यह सब मर्डर की लिंक उससे ही है जेसिका की वज़े से हमें अच्छे एक लिउग मिल सकते है जॉन को बताता कि जेसिका ने अपने कलिक को मारा इस वह बहुत ही कुस्सा था उसे वह बहुत डाटता है जेसिका कहते है कि मैं अपना ख्याल रख सकती हूँ जॉन कहता है तुम्हारे आसपास के लोग मरते क्यों रहते है इसके बाद जेसिका और माइक जो भी विक्टिम्स थे इनका बैगराओं चेक कर रहे थे बस विक्टिम जिस बार में जाता था उस बार में हो गए बाग बार रेंडर कहता है लास्टाइम उसे उसने जेसिका के साथ ही देखा था यो उसके घर पर आये जाब और विक्टिम की लैंड लेड़ी कहती है यो जब लास्टाइम मैंने उसे देखा था वो तुम्हारे साथ ही था इनके सारे efforts waste जा रहे है राद में जब जेसिका घर पर आई जेमी इसे बहुत गुसा हो गया उसे साइकोबाइट बुला कर वहाँ से चला जाता है अगली दिन वो एक culprit से मिलने के लिए आई यो वही है जिसा हमें movie के first में देखा था यो जेसिका से कहता है तुम्हें और मुझ में जादा कुछ भी फरक नहीं है तुम्हें भी कभी कभी लगता है किसी का murder करना चाहिए जेसिका फिर से अपने office में जब काम कर रही थी तो उसका कलिक डेल उसके पास आकर उसे चिटाता है उसने उसे हाथ लगाया कहा कि अब तुम्हें लग रहा होगा कि मुझे मारना चाहिए जेसिका उसे मारना तो चाहती थी पर control कर लिया उसे लगा कि डेल को इस case के बारे में इतना बता है तो माइक नहीं उसे बताया होका माइक पर गुसाओकर उसके घर पर आती है उसने उसे confirm किया माइक कहता है कि मैं तुम्हारा partner हूँ इस तरह की चीज़े में तुम्हारे साथ नहीं कर सकता तुम्हें मुझे पर trust करना चाहिए जेसिका शान्त हुई उस case पर वो discuss कर रहे थे माइक उसके लिए dinner बनाता है कहता है जिस तरीके से तुम food enjoy करते हो मुझे बहुत अच्छा लगता है ये दोनों एक दूसरे के करीब आ गए थे किस करने लग गए जेसिका को लगा कि ये गलत है और उसने अपने आप पर control कर लिया घराने के बाद जेसिका को fool मिले थे ये उसी lawyer के है जिसे हो कल मिलने वाली है आज रात भी ट्रंग होकर वो बेहोश हो गई थे सुबह जब वो lawyer के पास गई तो directly lawyer की body ही उसी मिली सब पुलीस वेगरा को बुलाने के बाद जेसिका से question किये जाते है जेसिका का boss जॉन से कहता है कि अब उसे इस case से निकाल देना चाहिए शायद वो murderer हो सकती है जॉन कहता है उसके खिलाफ हमारे पास कोई भी सबूत नहीं है जो उसका first homicide case है अगर उसे निकाल दिया गया तो उसका career खतम हो जाएगा जेसिका जब अपने psychologist के पास आई तो बहुत ही जादा confused है उसे पता नहीं कि क्या उसने सर्षमुश में murder किये भी है या नहीं जेसिका हर राट drunk हो जाती है तो रात में क्या होता है उसे पता नहीं होता उसे लगता है कि violent है किसी की जान वो ले सकती है तो यही confirm करने के लिए उसने अपना blood lab में दिया उसने murderer के blood से इसे match करने के लिए कहा हमेशा जेसिका को अब लग रहा है कि उसका कोई ना कोई तो पिछा कर रहा है यह किसी को भी notice नहीं कर पाती रात में उसके घर पर नौक आई तो डर चुकी थी उसने उपन किया तो यह माईक ही था माईक उसे कहता है मुझे भी लगता है मेरा कोई पिछा कर रहा है जेसिका बहुत ही डर चुकी थी उसने माईक पर गन लगाई माईक उसे गन ले लेता है और उसे कहता है कि शान्द हो जाओ उसने उसे किस कर लिया जेसिका डर रही थी उसने कहा जिसे भी मैं किस करती हूँ उसका murder हो जाता है मैं कहता है कि मैं कही भी नहीं जा रहा उसने जेसिका को सुला दिया और यह एक बर वो रात बर सिक्रेट पी रहा था अगली दिन जॉन जेसिका को अपने office में बुलाते है जेसिका के पीछे एक board था उसे बुछते हैं मुझे बता कि इस board पर लिखा हुआ क्या है इस बार जेसिका सही से concentrated नहीं थी वो disturbed थी तो रोने लग गई John उसे सहार देते हैं कहते हैं तुम्हें अपना job सही से करना है इस तरीके से डरो मत जेसिका जब घर पर आई तो जिम्मी फिर से उसके घर में था फिर से उसे जबर्दस्ति करने लग गया इस बार वो मानने वाला नहीं था तो जेसिका ने अपने रूम में जाकर डोर लॉक कर लिया वो काश फोड़ कर अंदर आ जाता है ये से नहीं खतम हुआ सुबा जेसिका को जब फोश आया तो उसने देखा जिम्मी की डेट बोड़ी उसके पास पड़ी हुई है वो बहुत डर गई उससे फिस से क्वेशन पूछे जाते है उससे इस बार पूछा जाता है कि मर्डर तुम ने किये थे वो डिस्टब होगे रोने लगती है कहती कि मुझे कुछ भी पता नहीं है वो उससे जेर में डाल दिया गया उसका साइकलोजिस उससे बात करने के लिए आया हुआ था तब जान वहाँ पर पोचा जान जेसिका से गहता है कल राद तुमारे ड्रिंग में किसी ने कुछ मिला दिया था इसी वज़े से तुम अनकॉंशेस थे तुम कोई भी मर्डर नहीं कर सकती है इसी रीजन की वज़े से जेसिका को बेल भी मिल गी इसके बाद जान और जेसिका डिस्कस करते है जान गहता है कोई ऐसा है जिसे तुमारे सब कुछ रूटीन पता है तुमारे घर का उसे एक्षेस है जेसिका की माइन में एक है आद में आया उसका पाटनर माइक माइक को लेकर वो सस्पिचərस थी ही और वो सीगरेट भी पिता है जिस राध जेसिका माइक से मिली थी माइक ने ड्रिंग किया, जॉन कहता है, तुम हमेशा जेसिका की ड्रिंग में कुछ नगुछ तुम मिलाया करते थे, जॉन ने माइक के ड्रॉस चेक किये तो उसमें ड्रग था, माइक कहता है कि मेरा नहीं है, मुझे फसाय जा रहा है, जिस चोटे से लकडी की वेपन से हुआ था, ये मर्डर वेपन भी माइक के पास मिला, माइक इस सब पर बिलिव नहीं करता, एक्चुल में जॉन ने माइक के ड्रिंग में भी ड्रग मिला दिया था, तो अनकॉंशेस हो गया, जॉन जेसिका से कहता है, हमें अब इसे सजा देनी चाहिए, ये के स्कोट में ज करता है, कहता है, सब को लगेगा, तुमने उसे रिजेक किया, इसलिए उसे खुद कुशी कर लिए, जॉन ने सब क्राइम सिन से टप किया, जैसिका रियलाइस करती है, इसी तरीके का क्राइम सिन, उसके फादर की सुसाइन में भी था, याने कि जॉन ने उसके फादर को भ पर वो माना नहीं उन्दों में जगड़ा हुआ और जैसिका के फादर बहुत डिस्टप थे इसी वज़े से जौन ने जैसिका के फादर को मार डाला था यही जब बात करे थे तो माइक को होश आया और जल्दी से यहां से भाग जाता है जौन जोर से जैसिका को स्लाइब करक माइक के पीचे पीचे आया माइक अपने घर के नीज़े छुप गया था फाइनली जौन ने उससे ढूंड लिया जीस तरीके से सिरियल किलर अपने हर विक्टिम को बँध देता है उसी तरीके से जौन ने माइक के हाद पर सिगरेट बँध दिया जैसिका वहां पहुच पर वो मानी नहीं, इसलिए मैंने उसे मार दिया, तुम्हें भी वही बीमारी है, तुम किसी के साथ भी इंटिमेट होती रहती हो, मैंने हर एक को मार कर, एक क्यूर करना चाहा, जॉन कहता है, तुम अभी भी खुछ नहीं कर सकती, अगर तुमने मुझे मार डाला, तुम पर ही सब शक आएगा, जैसिका स्मार्ट है, उसने पहली अपने ओल्ड फ्रेंड को कॉल कर दिया था, जॉन का कन्फेशन उसने सुन लिया, और सारे पुलिस को लेकर वो यहां आ रहे थे, जॉन जैसिका से कहता है, मैं तुम्हें और एक लास्ट बास सिखाना चाहता हो, आप जो भी करते हो, कभी भी उसमें कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, जॉन अब माईक को मारने वाला था, तो जैसिका उसे शूट कर देती है, जॉन ने जॉन बूश के प्रिटेंड किया, वो माईक को मार रहा है, वो पकड़ा नहीं जाना जाता था, पकड़े जानने से तो अच्छा मर जाना था, यह सब पुलिस ने देख लिया था, तो जैसिका को अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, वो माईक के पास आई, उसे सौरी कहा, माईक भी उसे माफ कर देता है, इसी मुवमेंट पर इस मुवी का एंड हो जाता है, हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ, तो तक लिए थैंक्यू,